हेलो फ्रेंड्स, मैं दीपा, मेरी किचन में आपका स्वागत है। तो मैं आज आपको बिना मथनी, बिना ब्लेंडर के घी निकाल करके बताऊंगी और फटाफट से निकल आएगा, आपको एक मिनट भी नहीं लगने वाला। तो चलिए, मैंने यहाँ पर ली है मलाई, ये तीन चार दिन की मलाई है, इसमें मैंने रात को दही डाल करके जमा दिया है। अब मैं यहाँ पर लेती हूँ मिक्सर जार। आज हम मक्खन इसमें निकालेंगे। यकीन मानिए आपको एक मिनट का टाइम भी नहीं लगने वाला। अब आपको काफ़ी देर तक मथनी से मथने की कोई ज़रूरत नहीं है, ब्लेंडर की भी ज़रूरत नहीं है, मिक्सर जार तो है। फटाफट से उसमें डालिए मलाई। सर्दी है तो गर्म पानी का यूज़ कीजिए, गर्मी है तो ठंडे पानी का यूज़ कीजिए। अब मैंने यहाँ पर लिया है गर्म पानी, इसमें एक्स्ट्रा मलाई बची है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल करके इसको भी इसमें पलट देती हूँ। अभी देखिए, अभी मैं इसमें थोड़ा ही पानी डालूँगी। जार को पूरा ऊपर तक नहीं भरना है, पहले थोड़ा पानी डाल करके चलाना है। ये देखिए, मैंने गर्म पानी लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं लिया है, मीडियम गर्म लिया है। अब ये देखिए, मिक्सर जार में डाल दिया। अब मैं इसको फटाफट से चला देती हूँ। थोड़ा सा चलाने के बाद अब इसको चेक कर लेती हूँ मैं। ये देखिए, अभी इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। जार को पूरा नहीं भरना ऊपर तक, थोड़ा सा ही डालना है। अब फिर से लिड बंद कर देती हूँ और एक बार फिर थोड़ा सा चला देंगे। या मिक्सी को बंद कर देती हूँ। ये देखिए, परफेक्ट, कितना बढ़िया मक्खन निकल के आया है। यहाँ एक मिनट का भी टाइम नहीं लगा है और फटाफट से मक्खन निकल करके आ गया है। ये देखिए, मैं इसको निचोड़ करके ठंडे पानी में डाल देती हूँ, जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा खट्टापन होगा वो निकल जाएगा। अब आप इसको मक्खन की तरह यूज़ करें या इसका घी निकाल लें, आपको जो करना हो वैसे कर सकते हैं। ये मक्खन भी बहुत अच्छा है और घी तो निकाल ही सकते हैं आप इसका। आप अपने खाने में ये वाला मक्खन ज़रूर यूज़ किया करें, नौनी वाला मक्खन बहुत अच्छा होता है, बच्चों को भी खिलाना चाहिए और ये बहुत हेल्दी होता है। मथनी से मथते मथते हाथों में दर्द होने लगता है, काफ़ी टाइम भी लगता है, तो आज आपकी ये टेंशन मैंने ख़त्म कर दी है। ये जो नई ट्रिक आपको बताई है ये बहुत ही अच्छी है, आप इस तरीके से मक्खन निकाल सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया मक्खन निकल करके आ गया है। तो मैं इसको फटाफट से पैन में डाल देती हूँ, क्योंकि मुझे बनाना है इसका घी। ये मैं निकाल लेती हूँ पैन में।
ये देखिए, है ना बढ़िया? सारा मक्खन निकल करके आ गया है और हम बनाएंगे अब इससे प्योर घी। पुराने टाइम में मक्खन निकालने के लिए औरतों को कितनी मेहनत करनी पड़ती थी, घंटों तक उन्हें मथनी से मथना पड़ता था, तब जा कर के घी निकलता था। लेकिन आजकल तो सुविधाएं काफ़ी हो गई हैं, ब्लेंडर भी है और ये नई ट्रिक मैंने बता दी मिक्सी की, इससे भी निकाल सकते हैं। तो आज के टाइम में तो हम लोगों के लिए सुविधाएं काफ़ी हैं जिनका कि हम फ़ायदा उठा सकते हैं, अपना टाइम को भी बचा सकते हैं। अब ये जो मठा बचा है, अगर आपकी ज़्यादा दिन की मलाई है तो तो ये कड़वा हो जाएगा, लेकिन आपकी तीन चार दिन की ही मलाई है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन की है, तो उसको यूज़ कर लें आप कढ़ी बनाने के लिए या कुछ भी बनाने के लिए। अब इस मक्खन को मैंने चढ़ा दिया है गैस पर। पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही पकने दें मीडियम फ्लेम पर, घी निकल करके आ जाएगा। अब ये मैं छोड़ देती हूँ इसको। इसको बीच बीच में चलाते रहना है ताकि ये नीचे लग ना जाए। मैं इसे बीच बीच में चेक कर लेती हूँ। ये देखिए, बस घी निकलने में एक मिनट और लगेगा। इसको ज़्यादा जलाना नहीं है, मीडियम ही रखना है। ये देखिए कितना बढ़िया घी बना है। तो चलिए मैं अब इसको छान लेती हूँ किसी बर्तन में। है ना बढ़िया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, मेरी ट्रिक ये पसंद आई हो, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ट्रिक कैसी लगी। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.